विशे शुरू करने के पहले थोड़े प्रशन देखते हैं एक प्रशने के अप्षमिक सम्यक्त के बाद दर्शन मोनी के जो तीन भाग है उसके जो तीन प्रकृतिया है क्या उसके अस्थित्व में भी फिर जीव से अप्षमिक सम्यक्त प्राप्त कर सकता है या सिर्फ वेदक सम्यक तो इसकी तो हमने बात की थी कि जब से उस मिध्यात में आया है तीन टुकड़े है तो असंख्यात वर्षों तक उसकी उद्वेलना चलती रहती है तो असंख्यात वर्षों तक तो उसके अगर सम्यक तो होगा तो वेदक सम्यक तो ही होगा जब उन दोनों की सिती गड़ते गड़ते सागर या उसके कम हो जाएगी हो सकता है कि एक निशेग भी बाकी रहा तब अगर उसका सम्यक तो कौन सा होगा तो कहते हैं उसके आउप्षमिक सम्यक तो होगा एक सागर जितनी सिती होने तक वेदक सम्यक तो होगा और एक सागरिया उससे कम कितनी भी सित्य हो जाए तब उसके आउप्षमिक सम्मेक तो होगा बले तीनों की सत्ता है या इसा भी हो सकता है कि एक की सत्ता मिड़ गई और फिर दुसरे की भी मिड़ गई अकेला मित्यात्वरा तब तो आउप्षमिक हो ही सकता है